हेलो एंड नमस्कार आप सभी को फ्रेंड्स, मेरी माँ की किचन फ़ूड चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज हम जो रेसिपी बनाने जा रहे हैं उसका नाम है आलू मटर की रेसिपी। यहाँ पे हमने क्या क्या इंग्रेडिएंट्स लिए हैं मैं आपको बता देती हूँ। हमने लिया है यहाँ पर एक बड़ा प्याज, लगभग छः से सात कलियाँ लहसुन, इतना लगभग हमने अदरक लिया है, एक कटोरी मटर, चार मीडियम साइज़ के आलू, एक टमाटर जिसको हमने कद्दूकस कर लिया है, हरा धनिया, रिफाइंड ऑयल, ये है जीरा, हींग। यहाँ पे हमने मसाले ले लिए हैं लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, नमक, ये है गरम मसाला, ये है रंग वाली मिर्च और ये है यहाँ पर हमारा कसूरी मेथी। तो चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं इस रेसिपी को बनाना आलू मटर की। सो लेट्स स्टार्ट. चलिए फ्रेंड्स, तो अब हम स्टार्ट कर लेते हैं। अब हम कुकर में लगभग पाँच से छः चम्मच रिफाइंड ऑयल डालेंगे। ये देखिए, जब तक ये ऑयल गर्म ना हो जाए हम इसका वेट करेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, अब हमारा तेल गर्म हो चुका है। अब हम इसमें डाल देंगे हींग, लगभग आधा चम्मच हींग और थोड़ा सा जीरा, एक कटोरी प्याज जो हमने काटा था, एक गांठ। जब तक ये प्याज गोल्डन ब्राउन ना हो जाए तब तक हम इसे इसी तरह से भूनते रहेंगे। अब हम इसमें ऐड कर देंगे लहसुन और अदरक। ये देखिए, और उसको हल्का गोल्डन ब्राउन होने तक हम इसी तरह से चलाते रहेंगे। जब तक हमारा प्याज यहाँ पर गोल्डन ब्राउन हो रहा है तब तक हम जो टमाटर हमने कद्दूकस करके रखा है हम उसमें मसाले ऐड कर लेंगे। लगभग हम लेंगे यहाँ पर डेढ़ टीस्पून के बराबर धनिया पाउडर, आधा टीस्पून मैंने यहाँ पर लिया है रंग वाली मिर्च, लगभग एक चम्मच के करीब हल्दी और नमक यहाँ पर मैं ले लेती हूँ स्वादानुसार।
ये देखिए फ्रेंड्स, अब हमारा मसाला जो है ये गोल्डन ब्राउन हो चुका है। हम इसमें जो भी हमने टमाटर के साथ मसाला लिया है उसे हम ऐड कर देंगे और इसे इस तरह से अच्छे से चलाएँगे। इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर दीजिए ताकि मसाला जो है वो अच्छे से पक जाए। अब जब तक ये मसाला तेल ना छोड़ दे तब तक आप इसे अच्छे से पकने दीजिए। ये देखिए, अब हमारा मसाला जो है वो लगभग तैयार हो चुका है। अब हम इसमें जो हमने आलू काटे हैं वो हम ऐड कर देंगे। साथ ही हम इसमें जो एक कटोरी मटर हमने निकाली है वो भी हम ऐड कर देंगे। और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये देखिए कितना अच्छा सा कलर आ गया है इसमें। अब हम थोड़ा सा पानी और ऐड करके इसमें लगभग दो से तीन सीटी लगा देंगे प्रेशर कुकर में। चलिए फ्रेंड्स, अब हमारा जो आलू टमाटर की आलू मटर की जो सब्ज़ी है उसमें ऑलरेडी तीन सीटी लग चुकी हैं। अब हम इसको खोल के देख लेते हैं। ये देखिए, हमारे आलू मटर की जो टेस्टी सब्ज़ी है वो तैयार हो चुकी है। इसको थोड़ा सा गैस पे एक बार पका लेते हैं और अच्छे से, और इसमें ऊपर से ऐड कर देंगे हम लगभग आधा चम्मच गरम मसाला। थोड़ा सा कसूरी मेथी भी हम इसमें डाल देंगे, एक अच्छा फ्लेवर आ जाता है उससे। देखिए, तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारे आलू मटर की जो रेसिपी है वो पूरी तरह से तैयार हो चुकी है। अब हम इसे धनिए से गार्निश कर देंगे।
देखिए, हमारी जो रेसिपी है वो रेडी हो चुकी है। अगर आप लोगों को मेरी ये डिश पसंद आए तो please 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 do like and subscribe my channel मेरी माँ की किचन। एंड कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये डिश बनाने के बाद कैसी लगी। Thank you so much and always be connected with me. Thank you so much.